इंदरी हलके में 10 जुलाई को यमना शेत्र में आई बार से लोगों को काफी परिशानियों का सामना करना पड़ रहा है किसानों की फसले खराब हो चुकी है किसानों की धान की फसल गन्ने की फसल पशों का चारा और घर में रखा हुआ जुरूरी सामान में खराब हो चुका है लोगों का कहना है कि जब बार आती है तो परिशानिया तो होती है आपको बता दे कि इंदरी शेत्र में पिछले दिनों आई बाड की वज़े से कई गाउ में आज भी स्तिती सही नहीं है इंदरी हलके के बड़ा गाव के लोगों का कहना है कि अधिकारियों ने बड़े बड़े दावे तो जुरूर किये थे लेकिन आज तक कोई भी हमारे बीच में नहीं पहुंचा और कोई किसी तरह की हमें सुविधान नहीं दी गई किसी का मकान गिरा हुआ है और किसी की दुकानों में पानी है कईयों का घर का सारा सामान खराब हो चुका है और सफाई विवस्ता भी गाउ में सही तरीके से नहीं हुई और सबसे ज़्यादा परिशानी है पश्वों के लिए चारा भी अब नहीं है फसल तो पहले ही खराब हो चुकी थी लेकिन अब गाउं में कई तरह की बिमारिया फैलती जा रही है हाई फ्लू बुखार और भी कई बिमारिया गाउं में फैली हुई है लेकिन कोई भी डॉक्टर गाउं में नहीं पहुंचा नहीं उनके बारे में कोई जानकरी ली है बड़ा गाउं के लोगों का कहना है कि सड़कों की भी हालत खराब बनी हुई है धान की फसल पूरी तरह खतम हो चुकी है गन्ने की फसल भी काफी बरबाद हो गई है धान की फसल को किसान दोबारा से लगा रही है लेकिन पौध नहीं मिल रही है बड़ा गाउं के लोगों का कहना है कि बारिश के बाद बार के बाद हमें कई तरह की परिशानिया हो रही है जब पानी आता है तो उसके बाद बिमार्या फैलती है और उसके साथ गाउं में कई मकान गिरे है घर का सामान खराब हो चुका है यहूं जो थी वही भी खराब हो गई है कईयों को तो काफी नुफसान हुआ है अधिकारी आते हैं सड़क से ही चले जाते हैं लेकिन किसी ने ह मकान अपना बनाएंगे लेकिन अभी तक किसी ने हमारी सुध नहीं ली वहीं गाउं की गलियों का भी ऐसे ही हाला देखने को मिलें जगा जगा गंदकी के ढेर लगे हुए थे नालूं की सफाई नहीं थी गाउं की महिलाओं ने बताया कि इस गंदकी की वजे से गाउं मे काफी बिमारियां फैली हुई है हर घर में कोई ना कोई बिमार है कोई बार दे तो पानी पार रहता तो नक्सा नहीं था दे लगा तो गली में यह पाना बार निकाल के भ़े लगा रहाओ उस दिनका यहां सफ़ाई भी नहीं होएंगे बिमारी अपड़े इसकी वज़े से पुरा मोहला बीमार हो जागा इदर भूमेंगे फिरेंगे आएंगे जाएंगे फिर बच्छे बीमार हो जाएंगे और कुड़ा इप से पर पड़ा हुआए तो आभी इसका क्राव नोड़ा बंतबस भी इसार सफाई गाम में हो जाए तक कोई भी बीमार नहें अंक्खों की बीमारी चल रही है जंग जंग बच्चे बीमार हो रहे खर पे बच्चे बैट इस घर में तो बिटकुल बहुवे भी सासुए भी बच्चे भी सब बीमार हो रहे हैं वो तो गुंगट निकाल निकाल के चल रहे हैं कि किसी और को नहों जाए बीमारी और उनके घर किया गितना कुड़ा पड़ा हो एस फाई है तिन भी भाई आ रहे थे यहां तो इस दिन कार्पाफान कोई दीवार में पानी फूट जा बच्चे कर ऑए बाहे ब कारा नाज भी बहुत ढूरा हाले होगो झाता कने यहां है कर देखिए ऐसे अब दो जो भी कुछ दे रिएकाइजा कर आप के सामने है बताओ हम को उत्तोड़ाई काहरे है अगर अगर यहाँ परसो आते हैं निकल भी शुबाद यहाँ सी इतना पाणी था इतना इतना इतने दिन बाद कि यौटा है कि यौट कोई जूट ज्वोड़ा है बची भी गई और खतम भी होगी बड़े गाओ में कम सकम 200-300 फिल्ले खतम होगी और बची भी बहुत काफी यह नि जिस्तरों का पाणी आया था कोई उमीद नहीं थी बचने के बची भी बहुत क्या नाम आपका इसम सिंह राना खाबर नाम हर्याना के लिए इंदरी से वीज